हेलो स्टूडेंट्स, तो आप सभी का फिर से स्वागत है ONE SHOT VIDEO की सीरीज़ में। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं probability. बहुत से स्टूडेंट्स के अलग अलग कमेंट आ रहे हैं, तो कोई कह रहा है probability बनाओ सर, कोई कहता है डिस्क्रिप्टिव स्टैट्स बनाओ, कोई लिमिटेड कंटिन्यूटी, कोई फंक्शन। तो भाई थोड़ा सा आप ये समझो कि मैं इंसान एक ही हूँ, एक टाइम पे एक ही काम कर पाऊँगा और एक वीडियो को बनाने में बहुत टाइम लगता है। खाली उसे शूट करना होता है, एडिट करना होता है, अपलोड करना होता है, तो बहुत टाइम कंज्यूम होता है। तो अपने जो मेरे रेगुलर काम है उसमें से कुछ समय निकाल कर मैं कोशिश करता हूँ कि अपनी नॉलेज आपके साथ शेयर कर सकूँ। तो मैं कोशिश करूँगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट में अवेलेबल करा पाऊँ, लेकिन बस अपना प्यार और सपोर्ट चैनल के साथ ऐसे ही बनाए रखिए। और अभी भी कोई अगर ऐसा है जिसने अभी तक चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप अपना चैनल, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें कि जो कंटेंट आपके पास अवेलेबल है वो आपके फ्रेंड्स के पास भी अवेलेबल हो पाए। तो probability में बेसिकली अगर हम Applied Maths की बात करें तो probability काफ़ी वाइड चैप्टर हो जाता है Applied Maths में आगे, क्योंकि इसके अंदर क्या किया गया, इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का मिक्स करके probability डाला गया। तो हम उसको एक तरह से दो पार्ट्स में नहीं कहूँगा मैं, ठीक है, दो स्लॉट में हम इसको करेंगे। पहले स्लॉट में जो इलेवेंथ की probability है वो सारा मैं आपको बताऊंगा, उसके हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे। फिर जो ट्वेल्थ में probability आती है वो आपके सिलेबस में तो है ही Applied Maths में, तो उसके बाद फिर हम उसके क्वेश्चंस करेंगे, उसके बेसिक्स समझेंगे। तो पहले जो हम यहाँ पर बेसिक्स समझना चाहते हैं probability के बारे में, आप नाइन्थ से पढ़ते ही आ रहे हैं, नाइन्थ या एट्थ सेवन्थ में भी पढ़ा होगा थोड़ा बहुत। तो एक वर्ड यहाँ पर सबसे ज़्यादा आता है रैंडम एक्सपेरिमेंट। तो रैंडम एक्सपेरिमेंट एक्चुअली और कुछ नहीं होता कि जैसे एक वर्ड होता है रैंडमली, रैंडमली का मतलब होता है कहीं से कुछ भी पिक कर लेना। जैसे सपो सपोज आपकी क्लास में टीचर जब कुछ सुनने के लिए आपको खड़ा कर दी है, तो कई बार तो ऐसा होता है कि सीक्वेंस में खड़ा किया जाता है, roll number one, roll number two, roll number three. तो जब रोल नंबर फोर आता है तो एकदम अलर्ट हो जाता है, भाई मेरा ही नंबर आने वाला है। लेकिन जब रैंडमली होता है तो बड़ी टेंशन होती है, यार पता नहीं किसका नंबर है, सब मन मन में सोच रहे होते हैं यार मेरा नंबर ना हो। तो रैंडमली में ये होता है कि कहीं से आप कुछ भी पिक कर लेते हैं, उसको बोलते हैं रैंडम एक्सपेरिमेंट। तो जब ऐसी कोई इवेंट हो जिसमें हम आगे कुछ प्रेडिक्ट ना कर सके कि भाई यही होगा, वो सर्टेनिटी ना हो, तो उसी को बोलते हैं हम रैंडम एक्सपेरिमेंट। उसके बाद फिर है सैंपल स्पेस। सैंपल स्पेस क्या होता है? Collection of objects describe in the event और एक्सपेरिमेंट। तो जितने भी मतलब कोई आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो उसके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हो सकते हैं, जितनी भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, उनको एक सेट के फॉर्म में लिखना है, उसको हम बोलते हैं सैंपल स्पेस। जैसे आप कॉइन को अगर आप टॉस करते हैं तो कॉइन को टॉस करने पर हेड आता है या टेल आता है, तो हम उसको कैसे लिखते हैं कि हेड एंड टेल। और यहाँ पर आप जो करली ब्रैकेट है जिसको हम ब्रेसेस बोलते हैं, यहाँ पर सेट्स का यूज़ होने वाला है काफ़ी, तो सेट्स आपको समझ में आ जाना चाहिए कि सेट्स क्या होता है। अगर वो आपने नहीं देखा तो उसका वन शॉट अभी अवेलेबल नहीं है, उसके लिए आपको जो वीडियो देखना पड़ेगा सेट का। बहुत ईजी टॉपिक है। तो सेट में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उनको हम इस तरह से लिखते हैं, और जो आपने यहाँ एलिमेंट लिखे हैं इनको हम इवेंट बोलते हैं या सैंपल पॉइंट भी बोलते हैं।
तो कई बार क्वेश्चन आता है कि how many sample point are there, तो बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि ये सैंपल पॉइंट क्या बला आ गई। तो सैंपल पॉइंट का मतलब होता है कि जो इवेंट आप लिख रहे हो इसके अंदर दो सैंपल पॉइंट है, तीन चार पाँच जितने भी उसके अंदर इवेंट होंगे या जितने आउटकम्स होंगे उसी को आप सैंपल पॉइंट बोलते हैं। उसके बाद बारी आती है सिंपल इवेंट। सिंपल इवेंट जैसे नाम से इसके बिल्कुल सिंपल है, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक इवेंट हो। अगर मैं सिंपली आप ऐसे लिख दूं हेड, तो यहाँ पर एक सिंपल इवेंट है। अगर आप कॉइन को दो बार टॉस कर रहे हो तो दो बार टॉस करने पर क्या होता है, आप उसमें head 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 tail tail head, वो हम डिटेल में अभी बात करेंगे। तो वहाँ पर अगर आप एच एच लिख रहे हैं तो ये भी एक सिंपल इवेंट है। मतलब एक बार के एक्सपेरिमेंट में जो एक इवेंट आता है उसको हम बोलते हैं सिंपल इवेंट। अगर एक से ज़्यादा आ जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं कंपाउंड इवेंट। जैसे अगर हम इन दोनों को लिख दें इकट्ठा तो ये हेड टेल, ये हो गया आपका कंपाउंड इवेंट। एग्जॉस्टिव इवेंट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, एग्जॉस्टिव और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। अक्सर इन दोनों में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। जो मैं बात बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनेंगे तो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होंगे। एग्जॉस्टिव का मतलब होता है कि जितने भी इवेंट हो, चाहे दो हो, चाहे चार हो, चाहे दस हो, उन सबको अगर आप इकट्ठा कर दो, इकट्ठा मतलब उन सब का आप यूनियन कर दो, तो वो पूरा का पूरा सैंपल स्पेस क्रिएट हो जाता है, उसको बोलते हैं एग्जॉस्टिव। जैसे ई वन है मान लो, E one, E two, E three, जितने भी इवेंट हैं इन सब का अगर आप यूनियन करोगे तो यूनियन करने पर आपके पास पूरा का पूरा सैंपल स्पेस क्रिएट हो जाता है, तो उसको हम बोलेंगे कि ये एग्जॉस्टिव है। ठीक है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव मतलब जिनमें आपस में कोई भी संबंध ना हो, ठीक है, कोई भी रिलेशन ना हो, कोई भी ऐसा एलिमेंट ना हो जो दोनों में कॉमन हो। एक अलग बात कह रहा है, दूसरा बिल्कुल अलग बात कह रहा है, ठीक है। तो उस तरह के जो इवेंट होते हैं उनको हम बोलते हैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, जिनका जो इंटरसेक्शन है वो कुछ नहीं आएगा, इंटरसेक्शन उसका फाई आएगा, यानी कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो इन दोनों में म्यूचुअल होगा, ठीक है। नाम इसका म्यूचुअली है लेकिन म्यूचुअल इनमें कुछ भी नहीं होता, ये दोनों बिल्कुल अलग अलग कहानी कहते हैं, ए अलग कहानी कहेगा, बी अलग कहानी कहेगा, कॉमन कुछ भी नहीं आएगा, उसको हम बोलेंगे mutually exclusive. Sure event, sure event जैसे यहाँ से भी इसके नाम से आपको पता लग जाएगा भाई जिसका कंफर्म है, हंड्रेड परसेंट कंफर्म है कि ये तो होगा ही होगा। जैसे आप लोगों में से अगर मैं कहूँ कि आप लोग अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो आपका कंफर्म है नाइन्टी अबव तो आपको मारना ही है, मारना है, ठीक है। अगर आपने लेट भी पढ़ाई स्टार्ट करी है थोड़ा ढंग से तैयारी कर लो, अगर इलेवंथ में नहीं तो ट्वेल्थ में तो मारेंगे मारेंगे, चिंता मत करो। तो यहाँ पर वो इवेंट आपको श्योर इवेंट बनाना है, नाइन्टी अबव जो आपको श्योर इवेंट बनाना है, अभी है नहीं वैसे, ठीक है, लेकिन आपको बनाना है। तो जब आपको कंफर्म हो जाए कि ये भाई हंड्रेड परसेंट ही होना ही होना है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप डाइस को एक थ्रो करते हैं, डाइस को थ्रो करेंगे तो उसमें अगर मैं कहूँ कि भाई जो नंबर है वो सेवन से छोटा आना चाहिए, तो वो सारे नंबर सेवन से छोटे हैं, वन आएगा वो भी सेवन से छोटा है, टू भी सेवन से छोटा है, थ्री फोर फाइव सिक्स सारे सेवन से छोटे हैं, तो ये हंड्रेड परसेंट कन्फर्म है कि सेवन से छोटा आएगा ही आएगा। तो उस तरह का जो इवेंट होता है उसको हम बोलते हैं श्योर इवेंट। और श्योर इवेंट की अगर आप प्रोबेबिलिटी निकालते हैं, अभी प्रोबेबिलिटी के बारे में और डिस्कस करेंगे ही, तो श्योर इवेंट की जो प्रोबेबिलिटी होती है हमेशा वन के बराबर होती है, क्योंकि ये बिल्कुल श्योर शॉट है कि ये तो होना ही होना है। फिर उसका उल्टा हो जाता है इम्पॉसिबल, यानी जिसके बारे में पता है कि भाई ये कुछ होगा ही नहीं, बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर हम कहें कि भाई सात से बड़ा नंबर हमें चाहिए डाइस को थ्रो करने पर, एक बार ही थ्रो करना है, वो गेम नहीं खेलना कि छः आ गया तो भाई दोबारा चाल चलनी है, ऐसा नहीं करना है। आपको एक ही बार के उसमें इवेंट में छः से सात से बड़ा नंबर लाना है या छः से बड़ा नंबर लाना है, दोनों के दोनों इम्पॉसिबल हैं क्योंकि छः से बड़ा उसमें होता ही नहीं, अगर आप अपनी डाइस खुद ना बना लो तो। तो यानी इम्पॉसिबल इवेंट है, इसकी जो प्रोबेबिलिटी होती है वो ज़ीरो के बराबर होती है। अब बात करते हैं यहाँ, तो ये सब तो इवेंट थे, आपको इवेंट लिखने भी हैं, हम वो डिस्कस करेंगे अभी क्वेश्चंस में। फिर हम प्रोबेबिलिटी की बात करते हैं। प्रोबेबिलिटी का जो क्लासिक फार्मूला होता है, जो आप पढ़ते आ रहे हो नाइन्थ क्लास से, कि number of favourable outcome divided by total number of outcome, वही फार्मूला चलेगा, कोई उसमें टेंशन नहीं है, वही आपको अप्लाई करना है। आ, उसके बाद एक्सियोमेटिक अप्रोच टू प्रोबेबिलिटी। ये एक्सियोमेटिक अप्रोच क्या होती है, इसमें ये कहता है कि आपको दो तीन चीज़ें बताता है। क्वेश्चंस में ऐसा कुछ नहीं आता कि भाई एक्सियोमेटिक अप्रोच, वो मैं आपके भी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि एक्सियोमेटिक अप्रोच है क्या। कोई भी जो सैंपल स्पेस है उसके अंदर omega one, omega two, omega three up to omega n, इस तरह के इवेंट्स आए हुए हैं। अब उन इवेंट्स में आप किसी की भी प्रोबेबिलिटी निकाल लो, किसी की भी, उसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो जीरो से वन के बीच में ही रहती है, उससे जीरो से छोटी नहीं होगी और वन से बड़ी नहीं होगी। और सिर्फ ये एक्सियोमेटिक अप्रोच की नहीं, हम किसी चीज़ की भी प्रोबेबिलिटी निकालें तो वो कभी भी जीरो से छोटी नहीं होगी, मतलब नेगेटिव में नहीं जाएगी और वन से बड़ी नहीं जाएगी। टोटल जो होता है प्रोबेबिलिटी में हमेशा वन होता है, वन से बड़ा कुछ नहीं होता। उसके बाद अगर हम अलग अलग इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकाल कर उन सब का सम करें, probability of omega one, probability of omega two up to probability of omega n, तो उन सब का अगर आप सम करोगे तो हमेशा क्या आएगा, वन के ही बराबर आएगा, वन से बड़ा नहीं आएगा। अब यहाँ पे कहता है probability of A equals to summation of probability of omega i. यहाँ पर कोई एक इवेंट है ए जो इसी सैंपल स्पेस से रिलेट करता है, उसकी अगर आप प्रोबेबिलिटी निकालते हैं तो वो उसके जितने भी एलिमेंट्री इवेंट बनेंगे उनके सम के बराबर आएगा। इसको थोड़ा एक एग्जांपल से समझो, बड़े आराम से समझ में आ जाएगा। फॉर सपोज हम डाइस को थ्रो करते हैं, डाइस को थ्रो करने पे मैं कहता हूँ कि मुझे प्रोबेबिलिटी चाहिए इवन नंबर्स की। तो प्रोबेबिलिटी जब आप इवन नंबर्स की निकालोगे तो उसमें इवन नंबर्स कौन कौन से हो गए, एक तो टू हो गया, एक फोर हो गया और एक सिक्स हो गया। प्रोबेबिलिटी ऑफ इवन नंबर, तो इसकी प्रोबेबिलिटी होगी थ्री अपॉन सिक्स यानी वन बाई टू। अब ये जो इवन नंबर, ये आपने ए जो एलिमेंट, ए जो इवेंट है उसको डिस्क्राइब किया। अब जो हमारे पास सैंपल स्पेस बना हुआ है डाइस को थ्रो करने पर, वो क्या है, वन से लेकर सिक्स तक है। इसमें से हम इवन नंबर की अलग अलग प्रोबेबिलिटी निकालते हैं कि कौन कौन से इवन नंबर है। एक तो इवन नंबर टू आएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी निकालोगे आप वन बाई सिक्स होगी। एक इवेंट आएगा यहाँ पर फोर, वो भी इवन है, उसकी प्रोबेबिलिटी निकालोगे ये भी वन बाई सिक्स आएगा। सिक्स की प्रोबेबिलिटी निकालेंगे ये भी वन बाई सिक्स आएगा। इनका टोटल करेंगे थ्री अपॉन सिक्स यानी वन अपॉन टू। तो ये देखो ये भी वन अपॉन टू है और ये भी वन अपॉन टू है। तो इसका मतलब ये होता है कि जिस इवेंट की आप बात कर रहे हो उसको आप अलग अलग करके भी निकाल के उनका सम करोगे तो उसकी प्रोबेबिलिटी दोनों की आपस में बराबर ही रहेगी। उसके बाद इफ यहाँ पर ऑड्स एंड फेवर की हम बात करते हैं, अगर ये कहता है कि कोई इवेंट ए वेज में हो रहा है, उसके ए तरीके इवेंट के होने के और बी तरीके इवेंट के ना होने के, तो अगर आपसे पूछा जाता है कि ऑड्स इन फेवर, तो ऑड्स इन फेवर मतलब उसके होने के जो रेशो है वो क्या है, तो उसके होने की रेशो होगी A ratio B. Odds against उसके ना होने की, ना होने की हो जाएगी बी रेशो ए। अगर आप इनकी प्रोबेबिलिटी निकालते हो, क्योंकि होने की है ए, ना होने की है बी, तो टोटल कर देंगे ए प्लस बी हो गया। तो जब आप इनकी प्रोबेबिलिटी निकालोगे, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट यानी प्रोबेबिलिटी होने की हम निकाल रहे हैं, तो होने के हमारे पास क्या थे वेज, ए थे, टोटल है ए प्लस बी। तो ऑड्स इन फेवर जब आप निकालेंगे तो A upon A plus B आएगा, ऑड्स अगेंस्ट निकालेंगे तो उल्टा हो जाएगा, बी अपॉन में ए प्लस बी आ जाएगा। ठीक है, तो बच्चों अब इनके अलावा कुछ प्रोबेबिलिटी के फार्मूलाज और हैं, उन फार्मूलों को आप याद रखेंगे तो आपको क्वेश्चंस करने में ज़्यादा आसानी रहेगी। तो सबसे पहला है probability of A union B, A union B का फार्मूला। ये सब फार्मूले क्या हैं, अगर आपको सेट्स वाले फार्मूले याद हैं तो ये सब वही फार्मूले हैं लगभग लगभग। ठीक है, अब यहाँ पर सेट्स में हम क्या करते थे, सेट्स में हम लिखते थे एन यानी cardinal number of A union B equals to में cardinal number of A plus cardinal number of B minus cardinal number of A intersection B. तो वही फार्मूला यहाँ उठा के यहाँ पर कर दिया गया है, बस एन को पी से रिप्लेस किया गया है और प्रोबेबिलिटी का फार्मूला आपका तैयार हो गया। तो यहाँ पर आपको और ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ठीक है, ये फार्मूला आपका यही हो जाएगा। Probability of A plus probability of not A, यानी किसी भी इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी और किसी इवेंट के ना होने की प्रोबेबिलिटी, उन दोनों का अगर आप सम करेंगे तो वो हमेशा वन के बराबर ही आएगा। Probability of A minus B is equals to probability of A minus probability of A intersection B. इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, probability of A intersection B not. तो सेम चीज़ यहाँ पर होगी, जब probability of B minus A करेंगे तो probability of B minus probability of A intersection B, और इसको लिखने के लिए भी आप probability of A not intersection B भी लिख सकते हैं।
Probability of A not intersection B not. अब यहाँ पर देखो इंटरसेक्शन लगा हुआ है तो उस फार्मूले में यहाँ पर यूनियन लग जाता है, और अगर यहाँ पर यूनियन लगा हुआ है तो फार्मूले में यहाँ पर इंटरसेक्शन लग जाता है। तो इस तरह से आप इन दोनों फार्मूलों को ईजिली याद रख सकते हैं। अगर आपके पास तीन सेट दे रखे हैं तो probability of A union B union C, अगर आप इसको करते हैं तो ये भी वो सेट वाला ही फार्मूला है। Probability of A B C तीनों को ऐड करना है, दो दो का जो इंटरसेक्शन है उनको माइनस करना है और तीनों का जो इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन है उसको प्लस कर देना है। तो ये सारे फार्मूलेज आप इसको याद कर लेंगे तो क्वेश्चन निकालने में आपको और आसानी हो जाएगी। अब इसके कुछ क्वेश्चंस हैं वो और हम प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि समझ पाएँ कि हमें किस तरह से इनको अप्रोच करना है। अच्छा, क्वेश्चंस आगे निकालने से पहले कुछ चीज़ें और मैं आपको बता दूं, क्योंकि जब आपको यहाँ पर इवेंट लिखने होते हैं तो बहुत से बच्चे जो नॉर्मली हम यूज़ करते हैं कॉइन के इवेंट या फिर कार्ड्स के या फिर डाइस के, ये इवेंट लिखने में थोड़ा सा दिक्कत महसूस करते हैं। तो अगर किसी भी कॉइन को, पहले हम कॉइन की बात करते हैं, एक कॉइन को अगर हम दो बार टॉस करते हैं, एक बार टॉस करने का तो पता ही है सभी को हेड आता है या टेल आता है। तो हम यहाँ पर कॉइन के हिसाब से चलते हैं कि coin is tossed two times. एक कॉइन को, कॉइन को अगर आप दो बार टॉस कर रहे हो तो दो बार टॉस करने पर क्या आता है आपके पास, सैंपल स्पेस हेड हेड आ सकता है, हेड टेल आ सकता है, टेल हेड आ सकता है या फिर टेल टेल आ सकता है। तो इस तरह से ये चार इवेंट बनते हैं। अगर हम कॉइन को तीन बार टॉस करते हैं तो तीन बार टॉस करने पर क्या होगा, आप पहले लो हेड, फिर हेड, फिर हेड, तीनों हेड हो गए। अब आपको इसमें क्या करना है, दो दो हेड के केस लेने हैं कि आपने दो हेड लिए और एक टेल, टेल आ गया। अब क्या करना है, इस टेल को आपको घुमा देना है, क्योंकि ज़रूरी तो नहीं है कि दोनों हेड पहली बार में आ जाए। हो सकता है कि ऐसे हो कि भाई हेड आए फिर टेल आए फिर हेड आए, या फिर टेल पहले आ जाए फिर हेड हेड आ जाए। तो इस तरीके से घुमा दो। अब क्या करो, आप दो हेड वाले केस हो गए तीन आपके, अब एक हेड वाले केस लो, उसमें आपके पास दो टेल आ गए। फिर उसके बाद ऐसे अब हेड को यहाँ पर घुमा दो, T H T T T H, फिर लास्ट में आ गए आपके पास तीन हेड। तो इस तरह से इसमें आठ इवेंट बनते हैं। अब ये भी पता लगा सकते हो कि कितने इवेंट बनेंगे, उससे आपको कभी गलती ये नहीं होगी। अगर एक इवेंट मिस हो गया तो आप काउंट करके अपना चेक कर सकते हो। यहाँ पर दो बार टॉस कर रहे हैं तो इसके लिए हम क्या करते हैं, fundamental principle of counting, P and C, permutation combination, वो यूज़ करते हैं। जब आप कॉइन को दो बार टॉस करते हो तो पहली बार टॉस करेंगे कॉइन को कितने इवेंट आएंगे, दो। दूसरी बार जो टॉस करेंगे तब भी दो ऑप्शन आएंगे, टोटल मिलाकर चार, तो यहाँ पर चार ही है। अब तीन बार टॉस कर रहे हो तो two into two into two, तीन बार हो गए, तो तीन बार हो गया मतलब एट इवेंट आ गए, तो one two three four five six seven eight. ऐसे अगर आप कॉइन को फोर टाइम्स टॉस करते हो तो फोर टाइम्स करने पर ये आपको पता है कि two raise to power four यानी सिक्सटीन इवेंट बनेंगे। अब वो सिक्सटीन इवेंट कैसे बनेंगे वो हम बनाते हैं यहाँ पर हेड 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 हेड, ठीक है। अब उसके बाद तीन इवेंट लेते हैं, तीन हेड लेते हैं। अब इस टेल को आप घुमाते जाओ तो head head tail head head tail head head, फिर टेल हेड हेड हेड। अब दो हेड वाले केस लेंगे। दो हेड वाले केस में ही अक्सर गड़बड़ होती है, इसके इवेंट छः बनेंगे, ये आपको बता दूं मैं पहले। अब कैसे बनेंगे देखो, हेड हेड टेल टेल। अब क्या करना है, हम इस टेल को पहले घुमा देते हैं, तो ये क्या हेड टेल हेड टेल। अब इस टेल को आगे ले आते हैं तो टेल हेड हेड टेल, ये हो गया। अब उसके बाद क्या करते हैं, इस टेल को तो हमने घुमा दिया था दोनों तीनों बार, अब इस टेल को लेके आओ इधर, तो इस टेल को इधर लेके आएंगे तो क्या बनेगा, एच टी टी एच, ये वाला टेल इधर आ गया। अगली बार में ये टेल को इधर ले आओ तो अब क्या बनेगा, टी एच टी एच, ठीक है। अब ये भी हो गया केस। अब दोनों हेड को इकट्ठे उठा लो, दोनों हेड को उठाएंगे तो टेल टेल हेड हेड, तो इस तरह से इसके छः इवेंट बनेंगे। अब आप आ जाओ एक हेड पर, एक हेड और तीन टेल, फिर ऐसे ही हेड को आप घुमा दो, ये तो आसान होता है बनाना, फिर tail tail head tail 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 head, उसके बाद सारे के सारे टेल। अब इसको काउंट कर लो, आपके पास टोटल सिक्सटीन इवेंट बन जाएंगे। ऐसे जब आप कॉइन को एक बार टॉस करते हैं तो one two three four five six हो जाता है। कॉइन को जब दो बार टॉस करते हैं तो क्या होता है, तो सॉरी कॉइन को नहीं डाइस को, डाइस को अगर आप दो बार टॉस करते हैं तो क्या बनता है, पहली बार आपने टॉस किया वन आ गया, दूसरी बार टॉस किया उस पर भी वन आ गया। अब जो पहली बार वाला केस है उसको आपको सेम रखना है, दूसरी बार वाले केस को चेंज कर देना है, क्योंकि वन के साथ टू भी आ सकता है, फिर वन के साथ थ्री भी आ सकता है, इस तरह से करते करते वन के साथ सिक्स तक आ सकते हैं। फिर जो पहले वाला है नंबर, अब उसको आप चेंज कर दो, उसको चेंज करोगे टू के साथ वन आ गया, फिर टू के साथ टू आ गया, इस तरह से करते करते टू के साथ सिक्स आ जाएगा, थ्री के साथ करेंगे ये आपके पास ये आ गया, ऐसे करते करते आप सिक्स तक आ जाएंगे और टोटल मिलाकर ये थर्टी सिक्स इवेंट बन जाएंगे। तो इस तरह से आप कॉइन के या डाइस के बना सकते हो। अब थोड़ा सा कार्ड्स के बारे में बता दूं कि बहुत से बच्चों को कार्ड्स समझ में नहीं आते भाई क्या कार्ड्स है। कुछ बच्चे जो खेलते हैं घर पे थोड़ा बहुत, उनको तो पता होता है भाई कार्ड्स में ये होता है, लेकिन जो बच्चे बिल्कुल नहीं खेलते कार्ड्स के बारे में जिनको बिल्कुल पता नहीं है, वो बड़ी प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो उसके लिए मैं आपको एक चार्ट बना रहा हूँ, उस चार्ट को अगर आप याद कर लो, समझ लो जैसा भी है, तो उससे आपकी काफ़ी कुछ प्रॉब्लम आसान हो जाएगी। तो कार्ड्स में बेसिकली टोटल मिलाकर 52 कार्ड्स होते हैं। उन 52 कार्ड्स में से कुछ कार्ड्स होते हैं रेड और कुछ कार्ड होते हैं ब्लैक। तो टोटल आपके पास 52 कार्ड हो गए। अब इन 52 कार्ड्स में से कुछ कार्ड हो गए रेड और कुछ हो गए ब्लैक।
कुछ कितने 26, आधे इधर हो गए और आधे इधर हो गए, ठीक है। शोले फिल्म का डायलॉग असरानी जी का, आधे इधर जाओ और आधे इधर जाओ, बाकी बच्चे मेरे साथ आओ। तो यहाँ पर बाकी कुछ नहीं बचेगा, आधे इधर चले गए, आधे इधर चले गए, ठीक। अभी जो रेड है, इस रेड के अंदर फिर आपके पास दो अलग कैटेगरी बन जाती हैं। इस रेड के अंदर कहता है कि एक तो कार्ड हो गया आपके हार्ट के, ये 13 कार्ड हो जाएंगे, और फिर यहाँ पर होते हैं डायमंड के कार्ड, ये भी 13 हो जाएंगे। अगर ब्लैक कार्ड की हम बात करेंगे तो ब्लैक में भी दो तरह के कार्ड होते हैं, स्पेड के कार्ड होते हैं 13 और क्लब के कार्ड होते हैं 13। तो इस तरह से 13 13 13 13 मिलाकर टोटल 52 कार्ड्स होते हैं। अब इन 13 13 कार्ड्स के अंदर टोटल मिलाकर 1 से लेकर 13 तक कार्ड होते हैं, जिनमें सबसे पहला जो नंबर है उसको हम बोलते हैं एस। उसके बाद 2 3 4 इस तरह से करते करते कार्ड्स पर नंबर्स बने होते हैं, और जो अगला कार्ड होता है उसको हम बोलते हैं जैक, ठीक है। जैक स्पैरो नहीं है ये, जैक, जैक मतलब यहाँ पर हिंदी में इसको बोलते हैं गुलाम, ठीक। और क्योंकि जो ताश था या जो कार्ड्स थे वो एक शाही खेल था, तो शाही खेल के अंदर एक गुलाम होता है और एक क्वीन होती है, रानी होती है, और फिर एक किंग होता है, राजा, ठीक है। एस होता है जिसे हम बोलते हैं ना नॉर्मल लैंग्वेज में तुर्क का पत्ता, ठीक है, जो बिल्कुल एंड टाइम पर काम आ जाता है, जिससे किसी को उम्मीद नहीं होती, तो वो एस होता है। तो पूरा एक शाही खेल होता है। आप ये समझ सकते हो यहाँ पर चार अलग अलग किंगडम है, एक हार्ट का किंगडम है, एक डायमंड का किंगडम है, एक स्पेड का किंगडम है, एक क्लब का किंगडम है। हर एक के पास 13 सोल्जर हैं, including king, queen and jack. Queen भी बहुत रोल अदा करती है, ये नहीं कि क्वीन जो क्वीन है वो युद्ध में भाग नहीं लेती, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। तो हर एक के जो 13 मेंबर्स हैं ये आपस में लड़ते हैं, झगड़ते हैं, कौन जीतता है कौन नहीं जीतता, वो जिसके हाथ में कार्ड्स होते हैं वो पता लगाता है भैया कौन जीतेगा, ठीक है। अब इसके अंदर क्योंकि ये जो 3 कार्ड होते हैं ये थोड़े स्पेशल कार्ड होते हैं, ये सारे सारे ऐसे ही देखो 13 इधर हो गए, 13 इधर हो गए, 13 इधर हो गए। अब इसमें से ये वाले कार्ड थोड़े से स्पेशल होते हैं क्योंकि अगर आप कार्ड्स उठा के देखोगे तो इन पे ना फेस बना हुआ होता है, बाकी किसी पे फेस नहीं होता, इन पर फेस बना हुआ होता है, इसलिए इनको हम बोल देते हैं फेस कार्ड। तो फेस कार्ड होते हैं टोटल मिलाकर ये भी भाई 3 फेस कार्ड इधर हैं, 3 फेस कार्ड इधर हैं, तो 6 फेस कार्ड हो जाते हैं आपके रेड और 6 फेस कार्ड हो जाते हैं ब्लैक। तो बस टोटल मिलाकर कार्ड्स का यही एक चार्ट है। इसको अगर ढंग से आप समझ लो और याद कर लो, पेपर जैसे ही आता है याद हो जाते हैं, अच्छी बात है, नहीं याद होता फटाफट एक रफली भी बना लो साइड में कि भाई ये, ये चार्ट होता है। उसके बाद आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर करोगे। मैं सबसे पहले यहीं से एक क्वेश्चन स्टार्ट करता हूँ कि आप यहाँ पर समझ पाएँ कि भाई क्या-क्या आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी पड़ सकती है। तो इसमें अगर हम प्रोबेबिलिटी देखें तो आपके पास जो क्वेश्चन है, इसमें क्वेश्चन को चलो ढूंढना छोड़ते हैं, यहाँ पर हम सीधी बात वैसी बात कर लेते हैं। अगर हम यहाँ पर प्रोबेबिलिटी निकालते हैं किंग की, तो किंग यहाँ पर देखो कितने आपके पास हैं, किंग आपके पास है, एक किंग इधर है, एक इधर है, एक इधर है, एक इधर है, टोटल मिलाकर चार किंग है। तो प्रोबेबिलिटी होगी फोर अपॉन में फिफ्टी टू, यानी इसको काट देंगे वन अपॉन थर्टीन। ये काटने वाटने का प्रोसेस मैं करूँगा नहीं, वो आप समझ कर लेना बाद में। अब उसके बाद मान लो हम निकालते हैं यहाँ पर प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड किंग, तो रेड किंग कितने हो जाएंगे, एक किंग इधर है, एक किंग इधर है, टोटल मिलाकर दो रेड किंग होंगे। अब प्रोबेबिलिटी ऑफ मैं कहूँ कि स्पेड कार्ड, स्पेड की कार्ड कितने हैं, स्पेड के कार्ड थर्टीन है, तो प्रोबेबिलिटी होगी थर्टीन अपॉन में फिफ्टी टू। अगर मैं कहूँ probability of jack of, uh, jack of king, तो जैक ऑफ, uh, हार्ट, हार्ट का जो जैक है, हार्ट में कितने जैक हैं, एक ही जैक है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी होगी वन अपॉन फिफ्टी टू। अगर हम कहें कि probability of ten of spade, ten of spade यानी स्पेड का दस नंबर, दस नंबर भी स्पेड में एक ही बार होगा, तो इसकी प्रोबेबिलिटी भी हो जाएगी फिफ्टी टू। तो इस तरह से बस आपको बड़ी इजीली तरीके से प्रोबेबिलिटी आप निकाल सकते हो। इसमें जो एक चीज़ है उसको थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे। अगर ये बोलता है प्रोबेबिलिटी ऑफ किंग और रेड, यहाँ क्या बोल रहा है, या तो किंग हो जाए या रेड हो जाए, तो मतलब किंग वाले कार्ड्स भी लेने हैं और आपको रेड वाले कार्ड भी लेने हैं। तो किंग वाले कार्ड कितने हो गए आपके पास, टोटल किंग होते हैं चार, लेकिन जो रेड कार्ड होते हैं उसमें दो किंग ऑलरेडी आ चुके हैं, ठीक है। तो आप किंग यहाँ पर ले लो सिर्फ दो और रेड कार्ड हो गए ट्वेंटी सिक्स। इन ट्वेंटी सिक्स के अंदर दो रेड किंग भी हैं, उसको भूलना नहीं। तो ये मिलाकर हो गया टोटल ट्वेंटी एट अपॉन में फिफ्टी टू। इसको फिर आप काट देंगे तो इसकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। अगर यहाँ पर आ जाता probability of king and red, ये और और एंड का मतलब समझ लेना, किंग भी होना चाहिए और रेड कार्ड भी होना चाहिए। तो किंग भी है और रेड भी है, ऐसे सिर्फ दो कार्ड होते हैं आपके पास, तो टू अपॉन में फिफ्टी टू, ठीक है। तो ये एक किंग में या रेड में या किसी भी कार्ड में और आ रहा है या एंड आ रहा है, तो उन दोनों का मतलब आपको पता होना चाहिए, उसके हिसाब से आप इनकी प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर बच्चों कुछ क्वेश्चन है। इस फर्स्ट क्वेश्चन में कहता है box contain one red and three identical white ball. ये आइडेंटिकल जो वर्ड है इस पर बड़ा ध्यान देना। Identical white ball, two balls are drawn without replacement, write it sample space. आपको उसमें से दो बॉल निकालनी है विदाउट रिप्लेसमेंट। अब मान लो कि हम यहाँ पर पहली बॉल निकालते हैं, वो होगी रेड। अब उसके बाद जब हम वाइट बॉल निकालते हैं तो वाइट बॉल क्योंकि आइडेंटिकल है, तीनों बॉल बिल्कुल एक जैसी हैं, तो आप उसको कैटेगराइज नहीं कर सकते कि white one, white two, white three. अगर यहाँ पर ये आइडेंटिकल वर्ड नहीं होता तो फिर हम उसको लिखते डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और डब्ल्यू थ्री, उसके हिसाब से अलग अलग इवेंट बनाते। यहाँ पर सिर्फ ये एक ही इवेंट बना कि रेड बॉल निकाली और फिर हमने दूसरी बॉल निकाली, ये आ गई आपके पास वाइट।
ठीक है, समझ में आई ना आइडेंटिकल का मतलब। अगर यहाँ पर आइडेंटिकल वर्ड नहीं होता तो क्या बनता, R W one, R W two, R W three, event आपके बढ़ जाते। तो अब यहाँ से मान लो सपोज आपने पहली बॉल जो निकाली है वो वाइट निकाली है, तो दूसरी बॉल रेड आ गई। अब पहली बॉल जब हम वाइट निकालेंगे तो दूसरी बॉल भी वाइट आ सकती है ना, क्योंकि वाइट बॉल तो थ्री है। तो इस तरह से ये इसका सैंपल स्पेस बन जाएगा। अगर हम इसकी बात करें, यहाँ कहता है experiment of rolling a dice and then tossing a coin once if number on the die is even. अगर आप डाई को थ्रो करते हैं और डाई पर इवन नंबर आ गया, यानी दो आ गया, चार आ गया, छः आ गया, तो आपको कॉइन को एक बार टॉस करना है। तो मान लो आपने कॉइन डाई को थ्रो किया, उस पर टू आया, तो टू आने पर फिर आपने कॉइन को टॉस किया। अब कॉइन को आप टॉस करोगे तो या तो हेड आएगा या फिर टू के साथ टेल आएगा। ऐसे अगर आपने पहले फोर आया आपके पास डाइस पर, तो उसके साथ भी हेड आ सकता है या टेल आ सकता है। सिक्स के साथ भी हेड आ सकता है और टेल आ सकता है। अब ये कहता है कि अगर आपने डाई पे ऑड नंबर आता है तो कॉइन को दो बार टॉस करना है। अब डाई पर अगर ऑड नंबर आया तो यानी ऑड नंबर वन हो गया। अब कॉइन को आपको दो बार टॉस करना है। कॉइन को दो बार टॉस करते हैं तो चार इवेंट बनते हैं, तो वो चारों लिखने हैं आपको। वन के साथ हेड हेड हो सकता है, वन के साथ हेड टेल हो सकता है, वन के साथ टेल हेड हो सकता है और वन के साथ टेल टेल भी हो सकता है। ऐसे ही थ्री से होगा, three head head, three head tail, three tail head, three tail tail. फिर ऐसे अगर फाइव आ गया तो उसके साथ भी five head head, five head tail, five tail head and five tail tail. इस तरह से इसके ये इवेंट बन जाएंगे। यहाँ पर कहता है three coin are tossed once, तीन कॉइन को आपने टॉस किया तो इसका जो सैंपल स्पेस है वो बना लेते हैं हम पहले। सैंपल स्पेस में ये आ गया head head head, head head tail, head tail head, tail head head, head tail tail, tail head tail, tail tail head और फिर टेल टेल टेल। ये आठ इवेंट आ गए। ए में कहता है कि थ्री हेड आने चाहिए, तो ए जो इवेंट है वो आपका क्या बना, थ्री हेड, यानी हेड हेड हेड, ये आ गया। Two head and one tail, दो हेड है और वन टेल है, तो इसमें क्या आ गया, head head tail, head tail head और tail head head. Three tail, three tail वाला क्या बनेगा, सीधा टेल टेल टेल। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे गए। अच्छा डी भी है, D head on first coin, first coin पर हेड आना चाहिए, तो फर्स्ट कॉइन पर हेड यहाँ पर है, फर्स्ट कॉइन पर हेड यहाँ भी है, अगले में भी है, उसके बाद फिर यहाँ पर है, तो ये चार इवेंट ये आ गए। अब यहाँ पर यह पूछ रहा है कि which event is mutually exclusive, simple and compound. अब म्यूचुअली एक्सक्लूसिव में क्या होता है, जहाँ पर कॉमन कुछ भी ना हो, म्यूचुअली अंडरस्टैंडिंग उनके अंदर हो ही ना, कुछ भी कॉमन नहीं है, तो ऐसा कौन सा है, एक तो ये वाला हो गया और दूसरा भी हो गया, इन दोनों में कॉमन कुछ नहीं है, यानी इसमें क्या आ गया आपके पास, ए और बी।
ए और सी भी हो सकता है, ए और डी नहीं होगा क्योंकि दोनों में कॉमन आ गया। अब बी के हिसाब से देखें तो बी और सी भी हो सकता है, बी और डी नहीं होगा, इसमें तो कॉमन आ रहा है, ये वाला हो जाएगा सी और डी। तो ये चार इवेंट है जो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। सिंपल इवेंट की बात करें तो सिंपल यानी जिसके अंदर एक सैंपल पॉइंट आ रहा है, तो ये एक सैंपल पॉइंट है। आप कॉइन को तीन बार टॉस कर रहे थे तो सैंपल पॉइंट ये एक काउंट होगा, तो एक तो ए हो गया और एक ये वाला हो गया सी। कंपाउंड जिसमें एक से ज़्यादा हो गए तो बी हो गया और डी हो गया, ठीक है। तो ये बच्चों कुछ क्वेश्चन हो रहे हैं probability के, इनको देखते हैं। कहता है check whether P A and P B are consistently defined. P A और पी बी जो है कंसिस्टेंटली डिफाइंड है या नहीं है, ये कैसे पता लगता है? इसके लिए आपको हमेशा इंटरसेक्शन को चेक करना है कि भाई जो इंटरसेक्शन की वैल्यू है वो पी ए या पी बी से बड़ी तो नहीं है, क्योंकि जो इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, कॉमन, दोनों के अंदर कॉमन, इसके अंदर भी होना चाहिए, इसके अंदर भी होना चाहिए। तो जो कॉमन चीज़ है वो दोनों में से किसी से भी बड़ी नहीं होगी, भाई उनके बराबर ही हो सकती है मैक्सिमम, उससे बड़ी तो नहीं हो सकती है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर आपको इंटरसेक्शन देख रहे हो आप, ये पी ए से बड़ा है, यानी जो कॉमन एलिमेंट है उसके अंदर ए से ज़्यादा एलिमेंट आ रहे हैं। भाई ऐसा तो पॉसिबल बिल्कुल नहीं हो सकता ना, समझ रहे हैं ना आप बात। ये सेट ए है, ये सेट बी है, तो इन दोनों में अभी कॉमन ये है। अब मैक्सिमम कॉमन कितना हो सकता है? मैक्सिमम तो इतना ही तो कॉमन हो सकता है, दोबारा सेट इसके ऊपर ही आ गया, इससे बड़ा तो नहीं जा सकता ना, इसलिए यहाँ पर आप दिखाएंगे कि it is not consistently defined, not consistently defined, ठीक है, because P A intersection B is greater than P A. Next question में कहता है out of nine outstanding student in the college there are four boys and five girls. एक आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट्स हैं, उनमें से चार बॉयज़ हैं और फाइव गर्ल्स हैं। अब एक टीम आपको उनमें से चूज करनी है, team of four student is to be selected, find the probability that two are boys and two are girls. अब यहाँ पर जो आपको चूज करने हैं वो दो गर्ल्स और दो बॉयज चूज करने हैं। probability में कभी भी अगर आप एक से ज़्यादा चीज़ चूज करोगे तो आपको कॉम्बिनेशन यूज़ करना है। अगर हम जो पहले क्वेश्चन करते आ रहे थे नाइन टेन तक, उसमें हम क्या करते थे कि आपके पास 52 कार्ड से आपने एक कार्ड पिक कर लिया। एक कार्ड पिक करने का मतलब है कि आपको कॉम्बिनेशन लगाओ मत लगाओ कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर हम कहते हैं कि हम उसमें से दो कार्ड पिक करते हैं तो आपको वहाँ कॉम्बिनेशन लगाना ही पड़ेगा। तो अब यहाँ पर आपके पास कहता है कि टू बॉयज़ होने चाहिए, टू गर्ल्स होने चाहिए। बॉयज़ सेलेक्ट करने के लिए आपके पास फोर है, तो ये आ जाएगा फोर सी टू इन टू में 5 गर्ल्स हैं, उसमें से भी आपको 2 गर्ल चूज करनी है। तो ये तो number of possible way to choose 2 boys and 2 girls. हमें निकालनी है प्रोबेबिलिटी। अगर प्रोबेबिलिटी निकालनी है तो नीचे डिवाइडेड बाय टोटल। टोटल कितने स्टूडेंट हैं, 9 स्टूडेंट हैं, उसमें से चूज कितने करने हैं, 4 लोगों की टीम बनानी है। तो नीचे आ जाएगा नाइन सी फोर। इसको आप सिंप्लीफाई कर देंगे तो यहाँ पर आपकी प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। इसी तरह से अब यहाँ पर कहता है एक word consist of 9 letters, 5 consonant and 4 vowels. 5 consonant है, 3 वोवल्स हैं। अब आपको यहाँ पर 3 लेटर चूज करने हैं, सिर्फ 3 लेटर चूज करने हैं, ध्यान रखना। What is the probability that more than one vowel will be selected? Vowel जो है वो एक से ज़्यादा सिलेक्ट होना चाहिए। अब आपको टोटल करने तो 3 ही थे, तो अगर आप वहाँ से 2 वोवल चूज कर लेते हो, वोवल हैं कितने आपके पास, 4, 4 में से आपने 2 वोवल ले लिए। अब टोटल जो लेटर 3 सिलेक्ट करने थे, 2 तो आपने वोवल चूज कर लिए, यानी एक आपको क्या करना पड़ेगा, कॉन्सोनेंट चूज करना पड़ेगा इन 5 में से, फाइव सी वन। आप ऐसे भी चूज कर सकते हो, या फिर या जब लगता है तो बीच में क्या आ जाता है, प्लस आ जाता है। आपके पास यहाँ पर 4 वोवल्स हैं, 4 में से तीनों के 3 आपने वोवल्स चूज कर लिए, क्योंकि कंडीशन क्या थी, एक से ज़्यादा होनी चाहिए, एक से ज़्यादा तो 2 भी हो सकते हैं, 3 भी हो सकते हैं, 3 से ज़्यादा नहीं हो सकते क्योंकि सिलेक्ट ही नहीं करने हैं, ठीक है। कहीं भावनाओं में बह बह के 4 भी कर दो आप, ऐसा नहीं करना है। तो डिवाइडेड बाय टोटल, टोटल कितने वोवल हैं आपके पास, 9, चूज कितने करने हैं, नाइन सी थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है there are 4 letters and 4 addressed envelope. आपके पास 4 लेटर है और आपके पास 4 दोस्तों के पते लिखे हुए हैं एनवलप के ऊपर। अब आपको उनको लेटर भेजना है, तो आपको प्रोबेबिलिटी बतानी है कि all the letters are not dispatch in right envelope. दो एक भी ऐसा एनवलप नहीं है एक जिसके अंदर सही लेटर हो, यानी जिसको आप भेजना चाहते हैं वो उसी का ही लेटर हो, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना। तो यहाँ पर अगर हम प्रोबेबिलिटी निकालते हैं तो क्या बनेगा, probability of all are correct, all are correct letters in its proper envelope. तो अगर सारे के सारे लेटर आपके सही होंगे तो ऐसा चांस क्या होगा, एक ही चांस होगा कि सारे के सारे बिल्कुल सही हैं, ऐसा तो नहीं है कि एक से ज़्यादा चांस हो सकते हैं। तो यानी आपके पास अगर करेक्ट एनवलप में लेटर है तो उसके तो चांसेस आपके पास 1 है। टोटल चांसेस कितने हैं, टोटल चांसेस कितने हो जाएंगे आपके पास, 4 लेटर हैं और रखने के लिए आपके पास उनको 4 ही स्पेस है, तो ये बन जाएगा आपका 4 फैक्टोरियल, 4 इंटू में 3 इंटू में 2, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपके पास, 1 अपॉन में 24। हमें निकालना है कि जो लेटर्स है हमारे वो करेक्ट एनवलप में नहीं है, एक भी लेटर करेक्ट एनवलप में नहीं है, none of them is in its proper envelope.
तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो टोटल प्रोबेबिलिटी है उस टोटल प्रोबेबिलिटी में से जो करेक्ट डिस्पैच है उसको माइनस कर देंगे। तो टोटल आपकी प्रोबेबिलिटी हमेशा वन होती है, वन में से आप इसको माइनस कर देंगे तो 23 अपॉन में 24 ये प्रोबेबिलिटी होगी जिसमें एक भी लेटर करेक्ट नहीं होगा। तो बच्चों प्रोबेबिलिटी में अगर हम जो सेकंड फेज़ की मैंने बात कही थी स्टार्टिंग में, वो सेकंड फेज़ ये है, ये क्लास ट्वेल्थ में एक्चुअली प्रोबेबिलिटी आती है जब अगर आप प्योर मैथ्स पढ़ते हैं, लेकिन अप्लाइड वालों को इलेवन ट्वेल्थ दोनों का इकट्ठा ही कंटेंट दे दिया है। तो यहाँ पर अब कंडीशनल प्रोबेबिलिटी होती है, जब आपको एक पर्टिकुलर कंडीशन दे दी जाती है वहाँ पर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी लगाई जाती है। मान लो सपोज ये कहता है कि बैग के अंदर कुछ बॉल्स हैं, आप उसमें से रेंडमली एक के बाद एक बॉल निकाल रहे हो, तो आपने जो पहली बॉल निकाली, पहली बॉल निकालने के बाद फिर आप जब दूसरी बॉल निकालते हो, क्योंकि आपने पहली बॉल आप निकाल चुके हो तो दूसरी बॉल की प्रोबेबिलिटी के ऊपर पहली बॉल की प्रोबेबिलिटी का फ़र्क पड़ेगा। तो आप जब प्रोबेबिलिटी निकालोगे दूसरी बॉल की तो उस केस में वहाँ पर एक कंडीशन दे दी गई है, तो उसमें हम इसको ऐसे लिखते हैं probability of A if B has already occurred, यानी बी ऑलरेडी हो चुका है तो आप ए की प्रोबेबिलिटी बताओ। तो उसका जो फार्मूला होता है ये probability of A intersection B divided by probability of B. अगर ये उल्टा कर दे कि probability of B if A has occurred, अगर ए पहले हो चुका है तो बी की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो उस केस में यहाँ पर नीचे पी ए आ जाएगा, ऊपर तो इंटरसेक्शन ही रहेगा। अगर हम यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑन प्रोबेबिलिटी की बात करें तो पी ए इंटरसेक्शन बी जो होता है वो किसके बराबर हो जाएगा, ये इसी से ही बन जाता है। ए इंटरसेक्शन बी जो है इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये इसके बराबर हो जाएगा। इसी को बोलते हैं आप मल्टीप्लिकेशन थ्योरम ऑन प्रोबेबिलिटी। जब आप एक के बाद एक वहाँ से बॉल निकालते हो और आपको उन दोनों बॉल की प्रोबेबिलिटी बतानी है कि मान लो फर्स्ट बॉल आपने निकाली, दूसरी बॉल निकाली, उन दोनों बॉल के निकालने की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो उसमें आपको इस तरह से इनको मल्टीप्लाई कर देना है। इंडिपेंडेंट इवेंट निकालते हैं। इंडिपेंडेंट इवेंट का मतलब अगर आपने पहली बॉल निकाली है और उस बॉल के निकालने या ना निकालने का इफेक्ट दूसरी बॉल के ऊपर ना पड़े तो उसको बोलते हैं हम इंडिपेंडेंट इवेंट। अगर ऐसा होता है तो probability of A intersection B simply हो जाता है probability of A into probability of B के बराबर। यहाँ पर जो कंडीशन है ये कंडीशन हट जाती है, सीधा सीधा जो आप दूसरी बॉल निकाल रहे हो उसकी प्रोबेबिलिटी मल्टीप्लाई हो जाती है। उसके बाद लॉ ऑफ टोटल प्रोबेबिलिटी और बेस थ्योरम ये दोनों डिपेंड करते हैं इस इवेंट के ऊपर। ये पूरा का पूरा एक सैंपल स्पेस है, यहाँ पर कुछ इवेंट है आपके पास E one, E two, E three up to E N, E N तक जितने भी इवेंट हैं ये सारे के सारे इवेंट म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैं और एग्जॉस्टिव हैं। तो अगर आप इसमें से इस ए की प्रोबेबिलिटी निकालते हो, ये ए बी क्या है यहाँ पर इसी सैंपल स्पेस में एक इवेंट है, तो इस ए की प्रोबेबिलिटी जब आप निकालेंगे तो इसका फार्मूला बन जाएगा probability of E one into probability of A by E one, फिर E two probability of A by E two, इस तरह से अप टू एन तक चलेंगे। इसको आप जब इकट्ठा करके लिखेंगे समेशन की फॉर्म में तो ऐसे लिख दिया जाता है। लेकिन अगर आपको इन इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, यानी E one if A has already occurred, तो उस केस में क्या करना है, जो उसकी आप प्रोबेबिलिटी निकालना चाह रहे हो उसकी प्रोबेबिलिटी और उसकी जो कंडीशन प्रोबेबिलिटी है उन दोनों को आप मल्टीप्लाई करेंगे। नीचे आपके पास ये जो टोटल प्रोबेबिलिटी बनी है पी ए वो नीचे आपके पास आ जाएगी।
तो अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस हैं वो और कर लेंगे ताकि आपको समझ में आ जाए कि यहाँ पर इन थ्योरम्स को किस तरह से आपको एग्जीक्यूट करना है। तो बच्चों यहाँ जो क्वेश्चन दिया है इसमें कहता है dice roll twice and the sum of the number appearing is observe to be seven. एक डाइस को हम रोल करते हैं, उस डाई पर जो नंबर आ रहे हैं उन दोनों का जो सम है वो सेवन के बराबर है, ऐसा क्वेश्चन में दिया हुआ है। What is the conditional probability that the number two has appeared at least once? जिसकी आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है वो ये है कि जो नंबर टू जो है वो कम से कम एक बार आ रहा है, यानी जो ई इवेंट है आपके पास जिसकी आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है, या ई से डिनोट कर लो या ए बी से डिनोट कर लो, जैसा आपको कन्वीनियंट हो। ई इवेंट क्या कह रहा है कि two has appeared, two has appeared at least once. तो इसका मतलब जो यहाँ पर इवेंट आएंगे आपके वो क्या क्या आएंगे, एक तो टू की लाइन आ जाएगी सारी, टू वन से लेकर टू सिक्स तक ये सारे आएंगे। अब उसके अलावा और कौन कौन से आगे, जब आप थ्री की लाइन लोगे तो उसमें भी एक बार टू आता है, फोर की लाइन में भी आएगा, फाइव की लाइन में भी आएगा और सिक्स की लाइन में भी आएगा। और जो एफ इवेंट है उसमें क्या कह रहा है, जो गिवन है आपको, जो ऑलरेडी हो चुका है वो इवेंट क्या है कि जो नंबर है दोनों का वो सेवन है, sum of numbers is seven. तो इसमें कौन कौन से आगे, देखो वन वाले में आएगा वन सिक्स, फिर टू फाइव जिनका सम सेवन आ रहा है, three four, four three, five two and six one. ये नंबर ऐसे हैं जिन पर सम आपके पास सेवन आ रहा है। अब कंडीशनल प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए दोनों का आपको इंटरसेक्शन भी निकालना पड़ेगा। तो इंटरसेक्शन में क्या आ रहा है आपके पास, देखो वन सिक्स इसमें नहीं है, टू फाइव इसमें आएगा, ठीक है, ये वाला जो लाइन है इसमें टू फाइव आ रहा था, और थ्री फोर उसमें नहीं आएगा, फोर थ्री भी नहीं आएगा, फाइव टू आएगा। यानी ये दो जो इवेंट है ये दोनों में कॉमन है। अब आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है, probability ई बाई एफ, यानी ये आपको निकालनी है प्रोबेबिलिटी और ये गिवन है, तो probability of E by F, यानी इसमें फार्मूला क्या बनेगा, probability of E intersection F divided by probability of F. अब इंटरसेक्शन में कितने एलिमेंट है आपके पास, दो एलिमेंट है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी अगर आप निकालोगे तो क्या आएगी, टू अपॉन में टोटल जो इवेंट थे वो कितने थे, क्योंकि डाइस को आप दो बार रोल कर रहे हो तो थर्टी सिक्स इवेंट होते हैं, तो two upon thirty six divided by P F. F में कितने इवेंट है आपके पास, एक दो तीन चार पाँच छः, तो six upon thirty six, thirty six से thirty six cancel, two upon six बचेगा, टू अपॉन सिक्स को आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास वन अपॉन थ्री। समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। अब ऐसे यहाँ पर कहते हैं कपल हैज टू चिल्ड्रन, एक कपल के दो बच्चे हैं। अब दो बच्चे हैं तो वो दो बच्चों का सैंपल स्पेस बना लो आप, boy boy, boy girl, girl boy and girl girl. अब कहता है find the probability that both are boys, जिसकी आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है वो क्या, क्या दिया हुआ है यहाँ पर, ई क्या दिया हुआ है, बोथ are boys.
अब बॉयज़ कितने हैं आपके पास, एक ही इवेंट है, तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी आएगी, इवेंट लिख लेते हैं यहाँ पर क्या आया, बॉय बॉय, तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या आ गई, वन अपॉन फोर। अब यहाँ पर कहता है कि if it is known that, if it is known that, if it is given that, मतलब जो ऑलरेडी हो चुका है, जिसके बारे में पता है। ये कह रहा है one of the children is boy, एक जो बच्चा है वो बॉय है। तो पहले वाले केस में जो एफ है आपका, one of the children is boy, वो क्या बनेगा, या तो वो बॉय बॉय हो सकता है, या बॉय गर्ल हो सकता है, या फिर गर्ल बॉय हो सकता है। ठीक है, इसमें से एक बच्चा तो बॉय है ही है। तो अब यहाँ से इंटरसेक्शन देखेंगे दोनों में, देखो इंटरसेक्शन दोनों में एक ही आ रहा है, तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है, पहले एफ की प्रोबेबिलिटी निकाल लो, ये होगी three upon four probability of F. अब जो इंटरसेक्शन है, इंटरसेक्शन में एक ही इवेंट है बॉय बॉय, तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है ये आ गया आपके पास वन अपॉन फोर। तो अब आपको निकालना है probability of E by F, तो इंटरसेक्शन आपको ऊपर रखना है वन बाय फोर, ये आपको नीचे रखना है F three by four, four से फोर कैंसिल, आंसर आ गया वन बाय थ्री। अब इस वाले सेकंड वाले केस में देखते हैं, सेकंड वाले केस में जो एफ है आपका वो क्या है, the older child is a boy, यानी जो बड़े वाला है वो लड़का है, बड़े वाला तो वो पहले होगा, तो यहाँ पर बॉय बॉय हो सकता है और बॉय गर्ल हो सकता है। तो यहाँ पर आपके पास दो इवेंट आ रहे हैं, बॉय बॉय और बॉय गर्ल। तो यहाँ से अब एफ की प्रोबेबिलिटी निकालते हैं तो ये आ जाएगा टू बाय फोर, और यहाँ पर जो इंटरसेक्शन है, इंटरसेक्शन तो वही रहेगा बॉय बॉय, तो इसकी जो प्रोबेबिलिटी है ये आ गई वन बाय फोर। तो यहाँ से भी अगर आप ई बाई एफ निकालते हो तो अब क्या आएगा, इंटरसेक्शन ये आ गया one by four, P F आप ये रख लो सीधा टू बाय फोर, फोर से फोर कैंसिल, इसका आंसर आ जाएगा वन बाय टू। अब बच्चों यहाँ कहता है two cards are drawn randomly without replacement from a pack of 52 cards. आपके पास 52 कार्ड्स का एक पैक है, उसमें से आपको दो कार्ड निकालने हैं, तो find the probability that both are black card. तो दोनों के दोनों ब्लैक कार्ड निकलेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर पहले probability of first black card निकालते हैं। Probability of first black card, इसको मैं ए से डिनोट कर देता हूँ। तो जब आप ब्लैक कार्ड निकालोगे तो ब्लैक कार्ड की प्रोबेबिलिटी होगी twenty six by fifty two, यानी आ जाएगा वन बाई टू। अब जब आप दूसरा कार्ड निकाल रहे हैं तो यहाँ पर जो वर्ड है वो विदाउट रिप्लेसमेंट है। तो विदाउट रिप्लेसमेंट अगर आ गया तो इसका मतलब यहाँ पर जो इवेंट है वो डिपेंडेंट है, यानी कंडीशनल प्रोबेबिलिटी आपको दे रखी है और उसकी प्रोबेबिलिटी का जो फ़र्क है वो दूसरे के ऊपर भी पड़ रहा है। तो आप जब दूसरा कार्ड निकालेंगे उसको मैं ले लेता हूँ probability of B if A has already drawn, यानी probability of second black card if first black card is already drawn. अब पहला कार्ड तो आप निकाल चुके हैं ना एक ब्लैक, अब ब्लैक कार्ड आपके पास होते 26 हैं, लेकिन एक तो आप निकाल चुके हैं, निकालने के बाद आपने उसको रिप्लेस भी नहीं किया है, तो अब ब्लैक कार्ड रह गया आपके पास 25 और जो टोटल कार्ड है वो रह गया आपके पास 51। तो आप दोनों की जो प्रोबेबिलिटी आप निकालोगे, probability of both are black card, both black cards, तो आप इन दोनों प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ से आपका ये आंसर आ जाएगा। ऐसे यहाँ पर कहता है problem of solving specific problem by probability of solving specific problem by A and B are one by two and one by three. जो ए है वो प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, उसकी प्रोबेबिलिटी दे रखी है आपको वन बाई टू, और जो बी सॉल्व करता है उसकी प्रोबेबिलिटी दे रखी है वन बाई टू। तो हम साथ साथ ये भी निकाल लेते हैं कि ये सॉल्व अगर नहीं कर पाते हैं तो ए और ए नॉट दोनों का सम क्योंकि वन होता है तो ये वन बाई टू है तो ये भी वन बाई टू हो जाएगा, और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी not ये हो जाएगा टू बाई थ्री, क्योंकि इन दोनों का सम भी वन होगा। अगर हम फर्स्ट केस लेते हैं कि भाई प्रोबेबिलिटी आपको इस चीज़ की निकालनी है कि प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो गई है, तो प्रॉब्लम अगर आपकी सॉल्व हो गई है तो क्या क्या हो सकता है कि आप ए ने ट्राई करा और बी ने ट्राई करा, दोनों ने प्रॉब्लम इंडिपेंडेंटली सॉल्व कर दी, प्रॉब्लम तो हमारी सॉल्व होगी ना। या फिर हम ऐसे कर सकते हैं प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, यानी ए ने सॉल्व कर दी लेकिन बी उसको सॉल्व नहीं कर पाया। या फिर आप इसको ऐसे कर सकते हो कि ए सॉल्व नहीं कर पाया और बी ने प्रोबेबिलिटी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व कर दी। तो इन तीनों केस में आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो रही है। तो सबकी वैल्यू आपके पास है, यहाँ पर पुट करके इसको सॉल्व कर सकते हैं। या फिर एक तरीका और है कि हम इन सारों को ना निकाल के हम ये करें कि टोटल जो प्रोबेबिलिटी होती है वन, उसमें से हम माइनस कर दें उस केस को जब आप, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पा रही है। यानी ए भी फेल हो गया आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने में, बी भी फेल हो गया प्रॉब्लम सॉल्व करने में, इस केस को आप टोटल में से माइनस कर दोगे तो भी वो इसके बराबर ही आएगा। सेकंड केस में कहता है कि exactly one of them solve the problem, दोनों में से कोई एक ही आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर पाता है, तो उसमें ये केस आ गया और ये केस आ गया, यानी पी ए इंटू में पी बी not plus में पी ए not into में पी बी, इनकी वैल्यू आप पुट कर देंगे, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन आपको दिया हुआ है इसको आप समझने की कोशिश करो कि ये कौन सी थ्योरम का है। आ, तो यहाँ पर ये कहता है कि probability that A speaks truth is four upon five, कि जो ए है वो हमेशा सच बोलता है, हमेशा तो नहीं, ए जो सच बोलता है उसकी प्रोबेबिलिटी आपको दे रखी है फोर अपॉन फाइव। तो ये जो इवेंट है ये हम ले लेते हैं ए, ए इवेंट इसको ई वन ई टू से डिनोट करते हैं। तो ई वन हम ले लेते हैं कि ए स्पीक्स ट्रुथ। इसके अलावा और क्या हो सकता है भाई, दो केस बन सकते हैं ना कि ए सच बोलता है या फिर सच नहीं बोलता, तो ए don't speak truth. तो जो ई वन है इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो तो आपको देखो दे रखी है क्या कि सच बोलने की प्रोबेबिलिटी है फोर अपॉन फाइव, तो सच ना बोलने की जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या होगी वन अपॉन फाइव, क्योंकि ये इवेंट क्या होते हैं यहाँ पर एग्जॉस्टिव इवेंट होते हैं, इनका जो सम प्रोबेबिलिटी का जो सम आता है वो हमेशा वन के बराबर होता है। तो अगर आपको एक इवेंट की प्रोबेबिलिटी दे रखी है तो दूसरे की आप निकाल सकते हो, वन में से आप इसको माइनस करोगे, देखो वन में से इसको माइनस करोगे तो आपके पास यही आएगा वन अपॉन में फाइव।
ठीक है, तो आपको एक दिया हुआ है तो दूसरा आप निकाल सकते हो, या कई क्वेश्चंस में ऐसा होता है कि दोनों की प्रोबेबिलिटी दी होती है, आपको ये जरूर चेक कर लेना है कि उन सबका सम जो है वो वन के बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। अब ये कहता है कि एक कॉइन को टॉस किया गया और ए ने बताया कि भाई हेड आया है। कॉइन को टॉस किया और ए ने बताया कि हेड आया। अब हेड आना जो है वो क्या हो गया आपका इवेंट ए, कि head appeared on a, head appeared on coin. तो अगर देखो ए ने सच बोला है, अगर हम ये वाला केस ले रहे हैं कि ए ने सच बोला है, ये कह रहा है कि probability of head appear on coin if A has tell the truth, तो उस केस में क्या होगा, कॉइन पर जब आप टॉस करोगे तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, वन बाय टू। अगर हम ये वाला केस लेंगे कि भाई कॉइन को टॉस किया गया और ए ने बताया कि हेड आया, यानी ए यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर वो सच नहीं बोल रहा है, यहाँ पर झूठ बोल रहा है, तो यानी हेड नहीं आ रहा, टेल आ रहा है, लेकिन टेल आने की प्रोबेबिलिटी है वो भी यहाँ पर वन बाई टू है। तो यहाँ पर ये दोनों केस एक जैसे बन रहे हैं, लेकिन ये अलग-अलग हो सकता है। Probability of A by E two, तो ये भी आ गया वन बाई टू कि हेड पर जो कॉइन पर हेड नहीं आ रहा, कुछ और आ रहा है। अब ये कहता है कि आपको प्रोबेबिलिटी बतानी है कि एक्चुअली देयर वाज हेड, कि वहाँ पर हेड था, हेड था तो इसकी प्रोबेबिलिटी यानी आपको क्या निकालनी है, probability of E one by A निकालनी है कि भाई वहाँ पर हेड था और ए ने सच बताया था। तो इस बात की प्रोबेबिलिटी निकालेंगे तो यहाँ पर आपको बेस थ्योरम यूज करनी है, तो ऊपर आएगा P E one P A by E one divided by नीचे टोटल प्रोबेबिलिटी होती है P E one P A by E one plus P E two P A by E two. तो ई वन की जो प्रोबेबिलिटी है वो आ गई आपके पास four upon five, A by E one one by two है, यहाँ पर आ गया फोर अपॉन फाइव इंटू में वन बाई टू और वन अपॉन फाइव इंटू में वन बाई टू। तो देखो डिनोमिनेटर यहाँ और यहाँ और यहाँ तीनों में सेम आ रहा है, तो उसको आपको सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है, सारा कट जाएगा। ऊपर ये फोर वन जा फोर आ गया, इधर से ये फोर आ गया, प्लस में वन यानी फोर अपॉन सिक्स, यानी आंसर आ गया आपका टू अपॉन थ्री। तो इस तरह से आप बेस थ्योरम के क्वेश्चंस पहचान सकते हैं, उनको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। और ज़्यादा बेस थ्योरम समझना है तो बेस थ्योरम की स्पेसिफिक जो मैंने वीडियो डाली हुई है उसको आप देखेंगे तो सारा आपको क्लियर हो जाएगा बेस थ्योरम कहाँ लगानी है, कब लगानी है, कैसे लगानी है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.